अनमोल वचन। Akhil Bhartiya Santmat Satsang के संस्थापक और गृहस्थ में Anand Yog के जनक परम संत महात्मा परम पूज्य श्री यशपाल जी महाराज अर्थात परम पूज्य भाई साहब जी द्वारा प्रतिपादित इन अनमोल वचनों का पालन करना अति आवश्यक है। ये वचन हमारी गृहस्थ आध्यात्मिक साधना के लिए मूलभूत सिद्धांत हैं, जो इस प्रकार हैं। हम दुनिया की हर चीज की कीमत आंकते हैं, अपने मानव जीवन की कीमत भी जानें व परमात्मा की प्राप्ति हेतु साधना करें। मनुष्य योनि एक उपहार है, इसीलिए परमात्मा को धन्यवाद देते हुए आधा घंटा प्रातःकाल, आधा घंटा सायंकाल पूजा अवश्य करें। सत्संग, सतनाम व सदगुरु को प्राथमिकता देते हुए इसी के आधार पर ध्यान योगाभ्यास अवश्य करें व गृहस्थ के कार्यों को परमात्मा का कार्य समझकर उसी की याद में संपन्न करें। हर समय यह ध्यान रहे कि गुरु कृपा द्वारा परमात्मा की पवित्र सत्ता का हमारी आत्मा में वास है, अतः मन में निरंतर अपने इष्ट देव का जाप करें। मान सम्मान की इच्छा ना करें व अपमान से दुखी ना हो। परमात्मा के अतिरिक्त किसी और का भय ना करें। दूसरों की बुराई न करें, न सुने, सत्य व मधुर बोलें, अश्लील शब्द मुंह से ना निकालें, सभी से नम्रतापूर्ण व सुंदर व्यवहार करें। धर्म पत्नी के अतिरिक्त अपने से बड़ी से माता जैसा, बराबर की से बहन जैसा व छोटी से पुत्री जैसा व्यवहार करें। सांसारिक जीवन यापन की आवश्यकताएं अंतहीन हैं, इसलिए अधिक से अधिक समय सत्संग में व धन परोपकार में खर्च करें। याद रखें, न स्त्री माया है, न धन दौलत, न ही परिवार। माया वह है जो हृदय को परमात्मा से दूर हटा दे। अतः निरंतर सत्संग और सद्गुरु की शरण में रहने का प्रयास करें। भोजन अपने इष्ट को अर्पण कर प्रसाद रूप में परमात्मा की याद में करें।
रात्रि में सोने से पहले अच्छे बुरे कार्यों का आत्मनिरीक्षण कर उसका समुचित पश्चाताप करते हुए ध्यान करें व प्रभु की गहरी याद में ही विश्राम करें। परमात्मा तू ही है, तेरी इच्छा पूर्ण हो।
जय सद्गुरुदेव जय पद शरणं श्रेयशरूप चरणौ शरणं। जय सद्गुरुदेव जय पद शरणं श्रेयशरूप चरणौ शरणं।
पूज्य माता और बंधुओं, अनादिकाल से दो रास्ते परमात्मा की प्राप्ति के चले आ रहे हैं। एक नीति का रास्ता है जिसे हम संन्यास मार्ग कहते हैं, और ये रास्ता बहुत पुराना है। हमारे देश में बहुत ऊंचे ऊंचे संन्यासी हुए जिन्होंने समय समय पर आकर हमारे देश और धर्म की रक्षा की। नीति का रास्ता छोटा है, इसमें समय कम लगता है। नीति के रास्ते का साधक हर वस्तु का त्याग करता चला जाता है। ऐसा साधक घर बार छोड़ता है, बीबी बच्चे छोड़ता है, धन दौलत छोड़ता है और संसार की हर वस्तु का त्याग कर कर संन्यास ग्रहण करता है। संन्यास लेने के बाद साधना में लग जाता है और फिर ऐसे साधक के सामने सिर्फ एक ही काम रह जाता है, वह है परमात्मा की प्राप्ति। सारे काम समाप्त। यदि ऐसा साधक सच्चे हृदय से परमात्मा में लगे तो कोई वजह नहीं कि उसे अपने रास्ते पर सफलता प्राप्त न हो। लेकिन मेरे ये कह देने से ये रास्ता छोटा है, कोई भाई बिना सोचे समझे इस रास्ते में कूद ना पड़े। इस रास्ते में ही बहुत कठिनाइयां हैं जो मैं आपके सामने रखूंगा। सबसे बड़ी बात यह है कि शरीर से त्याग करना बहुत आसान है, लेकिन सच्चा संन्यास जब तक प्राप्त नहीं होता, जब तक मन से त्याग नहीं हो जाता। मुझे इस विषय पर अपने सदगुरुदेव परम संत महात्मा श्री यशपाल जी महाराज का एक अनुभव याद हो आया जो मैं आपके सामने रखूंगा। एक बार वो जबलपुर से मुरादाबाद जा रहे थे। रास्ते में प्रयागराज का स्टेशन पड़ा। जब गाड़ी प्रयागराज स्टेशन पर रुकी, उन दिनों कुंभ का मेला समाप्त हुआ था, तो देखा कि स्टेशन पर काफी भीड़ है। ये भीड़ एक महात्मा जिनको अवधूत कहते थे छोड़ने आई हुई थी। गाड़ी आई, जय जयकार हुआ, हार डाले गए, स्वागत किया गया। इत्फाक से परमात्मा की कृपा से ये जो महात्मा थे उसी डिब्बे में चढ़े जिसमें गुरुदेव जी बैठे हुए थे और आपके सामने की बर्थ खाली थी, उसी पर आके विराजे। जब गाड़ी चली और आगे निकल गई तो आपके साथ बातचीत शुरू हुई और इस बातचीत के दौरान गुरुदेव जी ने आपसे एक प्रश्न किया, वह ये था कि आपको संन्यास लिए कितना समय हो गया? उत्तर मिला चौदह वर्ष। बातचीत में दूसरा प्रश्न किया कि महाराज आप बाल ब्रह्मचारी हैं या जब संन्यास लिया तो गृहस्थी थे? उन्होंने बड़े प्यार से उत्तर दिया कि मैं गृहस्थी था, मेरे स्त्री और बच्चे थे। बातचीत होती रही। इसके बाद गुरुदेव जी ने आपसे प्रार्थना की कि महाराज वे एक प्रश्न और करना चाहते हैं, लेकिन वह प्रश्न कुछ अजीब है, इसलिए पहले से आपसे क्षमा चाहूंगा और आप मुझे सांत्वना दें, आशीर्वाद दें कि इस टेढ़े प्रश्न से आप नाराज नहीं होंगे तो मैं प्रश्न करूं, अन्यथा नहीं। आगे कहा कि मैं किसी के हृदय को दुखाना नहीं चाहूंगा। महाराज जी चुप हो गए और ध्यान में चले गए।
कोई फिर देर बाद बोले कि आप कुछ पूछना चाहते थे, पूछा नहीं। फिर आपने अपनी बात दोहराई कि महाराज यदि आप वायदा करें कि इस टेढ़े प्रश्न से आप नाराज न हो तभी वह प्रश्न किया जाए। बोले कि पूछो, मैं नाराज नहीं होऊंगा। तब Gurudev जी ने आपसे तीसरा प्रश्न किया और ये था कि क्या अभी भी आपको अपने बीवी बच्चों की याद आ जाती है? यह प्रश्न सुनकर वो खामोश हो गए और ऐसा महसूस हुआ कि ध्यान में चले गए। दस मिनट बाद आपने आंखें खोली और कहा कि बच्चा, सत्य तो यही है कि आज भी हमें अपने बीवी बच्चों की याद आ जाती है और जब मैं अपने गांव के पास से निकल जाता हूं जहां का मैं रहने वाला हूं, तो ये याद बिल्कुल ताज़ा हो जाती है कि ये मेरी स्त्री, ये मेरे बच्चे, ये मेरा खेत, ये मेरा मकान, और अब बच्चे बड़े हो गए, काम काज संभाल लिया। Gurudev जी ने आपके चरण छुए। वाकई में बहुत ऊंचे महात्मा थे, अवधूत थे, इसमें कोई शक नहीं, क्योंकि संन्यास लेते ही आश्रम बदल जाता है और संन्यास के अपने यम नियम हैं। ना उसका कोई बीबी, ना उसका कोई बच्चा, ना उसको कोई खेत, ना उसको कोई मकान। शरीर से त्याग हो गया, लेकिन मन से त्याग करने में बड़ा समय लगता है। दूसरी बात और भी है कि त्याग का बड़ा अहंकार होता है। हम गृहस्थी लोग कभी-कभी संसार से दुखी हो जाते हैं और अपना दुख सन्यासियों के पास जाकर कहते हैं कि महाराज हम दुखी हैं, मन में शांति नहीं, चैन नहीं, कोई उपाय बतलाइए जिसे शांति मिले। और ये उपाय भी बतलाते हैं, कहते हैं ऐसी बात नहीं, ईश्वर को याद करो, परमात्मा का ध्यान करो, परमात्मा से प्रार्थना करो, इसी से सच्चा को सुख और शांति मिलेगी। और हम गृहस्थी लोग करते भी हैं पर नहीं हो पाता, तो मजबूर होके चले जाते हैं, प्रश्न करते कि महाराज बनता तो नहीं, कोशिश तो करते हैं लेकिन ध्यान तो होता नहीं। तो अक्सर ये सुनने में आ जाता है कि भाई ये रास्ता सन्यासियों का है, आप तो गृहस्थी हो। तो सन्यासियों में शुरू शुरू से ये भावना हृदय में हो जाती है कि हम सर्वसाधारण मनुष्यों से कुछ अलग है। सूक्ष्म अहंकार अंदर ही अंदर पैदा हो जाता है और जहाँ अहंकार है वह परमात्मा नहीं। दूसरी बात यह है कि ज़्यादातर व्यक्ति किसी ना किसी परेशानी में पड़कर दुखी होकर संन्यास ले बैठते हैं, स्वेच्छा से नहीं, दुखी होकर संन्यास ले बैठते हैं। संन्यास लेने के बाद जीवन बदल जाता है। संन्यास के अपने यम नियम हैं, कठोर तपस्या, ब्रह्मचर्य, आसन की सिद्धि, प्राणायाम। बहुत से लोगों से तो ये बनता नहीं, जिनसे बनता है वह कठोरता से अपने मन को साधते हैं। क्या हुआ? इस अभ्यास में दबाव रहता है और इस दबाव के कारण बहुत सी रिद्धियां सिद्धियां प्राप्त हो जाती हैं। ऐसे महात्मा संसार में आते हैं संसार की सेवा करने के लिए, लेकिन उनके काम क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, ये जो दुश्मन है इस रास्ते के, समूह नष्ट नहीं हुए रहते, सुप्त हो गए होते हैं, दब गए होते हैं। अभ्यास के प्रेशर से ऐसा मालूम होता है कि इन पर काबू हो गया, वास्तव में हुआ नहीं होता। और जब ये संसार में आते हैं और संसारिक वस्तुओं से संपर्क होता है तो सुनाई पड़ता है कि भाई विख्यात संन्यासी महात्मा थे, बाहर चले गए। ऐसी बहुत सी अनहोनी बातें सुनने में आती है। तो वजह यही है कि जब तक परमात्मा की सच्ची प्राप्ति नहीं हो जाती तब तक काम, क्रोध, लोभ, मोह और अहंकार से छुटकारा नहीं मिलता। जिन्हें परमात्मा की प्राप्ति हो जाती है उनका इन पर नियंत्रण हो जाता है, उनके ये मित्र भी बन जाते हैं। तो ऐसा कोई उच्च कोटि का विरला होता है, और जो ऐसा होता है वह संसार का बड़ा कल्याण करता है, संसार से उसको बड़ा लाभ होता है। तो इस अभ्यास में दबाव है और दबाव के कारण बहुत सी अभ्यास में दबाव शुरू से ही शामिल है। यदि आप किसी स्प्रिंग को दबाकर रखें, जब तक दाबे हैं दबा है, हाथ से छूटा कई बार भी मार कर सकता है। तो इस चीज को सबको सोच समझकर संन्यास के रास्ते में कदम रखना चाहिए, और खासकर उन लोगों को जिन्होंने गृहस्थ आश्रम में प्रवेश कर लिया है।
उनको तो सन्यास की बात कभी सोचनी नहीं चाहिए। करोड़ पीछे एक तो नजर आते हैं, जैसे महात्मा बुद्ध जो गृहस्थी थे, संसार छोड़कर चले गए और जिन्होंने ईश्वर को प्राप्त किया, लेकिन हजार पीछे नौ सौ निन्यानवे असफल होते हैं, न उनकी दुनिया रहती है न दीन। ऐसी बहुत सी घटनाएं सेवक के सामने आई, सब में असफलता, न इधर का रहा न उधर का, सर्विस छोड़ी, बच्चे छोड़े, कुछ न कर पाया, बर्बाद हो गया। तो जिन्होंने गृहस्थ में पदार्पण कर लिया है उन्हें हजार बार सोचना चाहिए कि उनके लिए रास्ता नहीं है। जो बाल ब्रह्मचारी है और जिनका संस्कार जन्म से ही इतना ऊंचा है, उनकी बात तो अलग है, उनके लिए तो सन्यास से बढ़कर कोई दूसरा रास्ता नहीं दिखाई देता। ऐसा व्यक्ति इस रास्ते में बहुत चमकेगा, करोड़ों का भला करेगा। अब हमारी ऐसी धारणा हो गई है कि हमारे पास कोई रास्ता नहीं, बहुतों की ये धारणा है और ज़्यादातर लोगों की ये भावना है कि पचपन से अट्ठावन साल तक तो अपना काम करें और अट्ठावन साल के बाद रिटायर हो जाएंगे तब भगवान का नाम लेंगे। बहुत बड़ी भूल है। अट्ठावन साल के बाद रिटायर हो जाने पर कुछ नहीं होता, भगवान का नाम नहीं लिया जा सकता। आदतें इतनी मजबूत हो जाती है कि बदल नहीं सकेंगे, शरीर भी जवाब देने लग जाता है, आप बैठ नहीं सकेंगे, ध्यान करने की बात तो अलग रही। तो ये भावना जो हमारे अंदर आ गई है बड़ी गलत है। और अधिकतर लोगों की ये भावना है कि अट्ठावन साल के बाद पूजा पाठ करेंगे, परमात्मा का नाम लेंगे। अभी से भगवान का नाम लेकर क्या करना, अभी तो गृहस्थ जीवन अपनाइए। बहुत गलत है, फिर नहीं होगा। जो कुछ बनेगा आज बनेगा, अभी बनेगा। तो गृहस्थियों का रास्ता ही बहुत पुराना है जिसे हमने बुला दिया, बड़ा ऊंचा रास्ता। आपने राजा जनक का नाम सुना होगा। राजा जनक को विदेह कहते थे। कितना बड़ा महात्मा, कितना बड़ा ब्रह्मज्ञानी हुआ। उसके जमाने के महर्षि अपने शिष्यों को उनके पास भेजते थे परीक्षा के लिए कि राजा जनक कह दे ब्रह्मज्ञानी है तो है, नहीं तो नहीं। वह राजा था, राज का कितना कारभार ऊपर था, कितनी जिम्मेदारियां थी।
उन सब ज़िम्मेदारी को भली भांति निभाते हुए इतना ऊँचा ब्रह्मज्ञानी, और हमारे आपके पास तो जिम्मेदारियाँ बहुत कम हैं। जब एक राजा ब्रह्मज्ञानी हो सकता है तो आप क्यों नहीं हो सकते? ज़रूर हो सकते हैं। तो ये रास्ता बहुत पुराना है जो मैं आपके सामने रखूँगा। इसे कहते हैं इति मार्ग। हम अपने जीवन में एक चीज बढ़ाते हैं, कोई चीज घटाते नहीं, नीति नहीं करते। एक चीज अपनी जिंदगी में बढ़ाते हैं, वह क्या है? वह परमात्मा का नाम, भगवान का नाम। और परमात्मा का नाम एक ऐसी बड़ी ज्योति है, अगर सच्चे तरीके से हृदय में आ जाए तो अंधेरे को अपने आप दूर करती चली जाती है। जहां प्रकाश है वहां अंधेरा नहीं। लाइट आई कि अंधेरा गया। वाल्मीकि महर्षि उल्टा नाम जपते जपते महर्षि हो गए, और इतने बड़े महर्षि हुए कि उन्होंने रामायण पहले लिख दी, घटना बाद में घटी। लिख दिया ऐसा ऐसा होगा और वैसा वैसा हुआ। तो इतने बड़े महर्षि, और जब उनके जीवन में परिवर्तन आते ही तो उल्टा नाम जपते जपते भगवान का नाम हृदय में लेते लेते इतने ऊंचे महर्षि हुए कि रामायण पहले लिख दी, घटना बाद में घटी। तो ये ऐसा प्रकाश है, ऐसा उजाला है, अगर सच्चे तरीके से हृदय में जागृत हो जाए तो अंधेरे को अपने आप दूर करता चला जाता है। तो छोड़ना कुछ नहीं है। जो हमारी जिंदगी है उसमें एक चीज बढ़ाई है। इस रास्ते पे चलने वाले जो हमारे सदगुरु हुए, एक के पीछे एक, उन्होंने परमात्मा को पाने के लिए, जीवन मुक्त अवस्था प्राप्त करने के लिए अपनी जिंदगी में बड़े कष्ट उठाए। उनकी जिंदगी बड़ी कठोर थी और बड़ी कठिनाइयों से रहते हुए इस विद्या को उन्होंने न केवल प्राप्त किया बल्कि हमारे लिए कुछ गुण छोड़ गए। अपनी जिंदगी में जीवन मुक्त अवस्था प्राप्त की। जीवन मुक्त अवस्था प्राप्त करना हमारा लक्ष्य है। चाहे हम संन्यासी हों, चाहे हम गृहस्थी हों, चाहे किसी भी तरीके से हम क्यों ना जीवन मुक्त अवस्था प्राप्त करें, ज्ञान मार्ग से, कर्म से, ध्यान से, संन्यास से, गृहस्थ से, जीवन मुक्त अवस्था प्राप्त किए प्राणी में दो बात विशेष पैदा हो जाती है।
पहला क्या है? निरंतर परमात्मा की याद बनी रहती है। भगवान का ध्यान निरंतर बना रहता है, चलते फिरते, खाते पीते, सोते जागते, संसार का हर व्यवहार करते, ईश्वर की याद बनी रहती है। और दूसरी बात क्या है कि उसको जो कर्म है वह निष्काम कर्म हो जाते हैं, अहम निकल जाता है। ये दो बातें हैं, उसे स्थित प्रज्ञ कहिए या जीवन मुक्त कहिए में पैदा हो जाती हैं। अब देखना ये है कि इसी दुनिया में रहते हुए, इसी संसार में रहते हुए, संसार के सब काम करते हुए 24 घंटे परमात्मा का ध्यान कैसे बने, कैसे उस परमात्मा का ध्यान बने, कैसे मैं निष्काम कर्म करने की आदत बन जाए। इन संतों ने, इन सदगुरुओं ने जिन्होंने अपने जीवन काल में जीवन मुक्त अवस्था प्राप्त की, हमारे लिए एक रास्ता छोड़ गए। अगर हम इन गुरुओं को अपनाएं तो हमारा रास्ता आसानी से तय हो जाए। हर व्यक्ति अपनी संतान के लिए पुर छोड़ जाता है।
ध्यान योग के कार्यक्रम Anand Yog से निशुल्क जुड़ने के लिए संपर्क करें nine eight one zero two three nine six double seven.